नमस्ते साथियों, मैं सूरज छेत्री आप लोग सभी को Farming India यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। साथियों, ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोग किस तरीके से घर में ही मुर्गियों के लिए लगभग 160 KG फीड एकदम कम खर्च में बना सकते हैं। तो प्लीज आप लोग ये वीडियो पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को SCRIBE नहीं किया है तो प्लीज लाल रंग के SCRIBE बटन को क्लिक करके अभी चैनल को SCRIBE कर लीजिए और उसमें जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि सबसे पहले आप लोगों को वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए।
देखिए साथियों, अगर आप लोग Desi murgi palan करते हैं और अगर देसी मुर्गियों के फीड का खर्च कम नहीं करते हैं तो आप लोगों का ज़्यादा मुनाफा नहीं होता है। अगर आप लोग Desi murgi palan करके ज़्यादा मुनाफा कमाना चाहते हैं तो फीड का खर्च कम करना बहुत ही ज़रूरी है। ये फीड बनाने के लिए हमें किन किन सामग्रियों का आवश्यक होगा और ये फीड बनाने के लिए टोटल खर्चा कितना होगा उसके बारे में मैं अभी आप लोगों को इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ। देखिए साथियों, ये फीड बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए 60 KG मक्का। हमें अच्छे क्वालिटी के मक्का लेना है और उसे चक्की में अच्छे से पिसवा लेना है। और उसके बाद हमें चाहिए 50 KG कॉमर्शियल फीड। देखिए साथियों, अगर आप लोगों के पास बड़े साइज़ के मुर्गियां हैं तो उनके लिए आप लोगों को फिनिशर फीड लेना होगा और अगर आप लोगों के पास छोटे साइज़ के मुर्गी है तो उनके लिए स्टार्टर फीड लेना होगा। उसके बाद 3 नंबर में हमें चाहिए 15 KG बाजरा, 4 नंबर में चाहिए 3 KG मच्छी का चूरा, 5 नंबर में चाहिए 20 KG राइस ब्रान, इसे राइस पॉलिश भी कहा जाता है। ये फीड बनाने के लिए 6 नंबर में चाहिए मार्बल का चूरा, 7 नंबर में चाहिए 100 ग्राम मिनरल मिक्सचर और 8 नंबर में चाहिए 100 ग्राम नमक। जब हम इन सभी सामग्रियों का जुगाड़ कर लेंगे उसके बाद हमें करना क्या है, नीचे ज़मीन पर पन्नी या बस्ता बिछाना है और उसके ऊपर सबसे पहले 60 KG मक्का रखना है। मक्का के ऊपर 50 KG कॉमर्शियल फीड डालना है। अगर आप लोगों ने फिनिशर फीड खरीदा है तो फिनिशर फीड वहाँ डालना है और अगर आप लोगों ने स्टार्टर फीड खरीदा है तो वहाँ स्टार्टर फीड डालना है। उसके बाद 15 KG बाजरा भी वहाँ डालना है, 3 KG मच्छी का चूरा डालना है, राइस ब्रान यानी कि राइस पॉलिश 20 KG भी वहाँ डाल देना है। उसके बाद 10 KG चापोर यानी कि चोकर भी वहाँ डाल देना है, 100 ग्राम मरबल का चूरा भी वहाँ डाल देना है, 100 ग्राम मिनरल मिक्सचर भी वहाँ डाल देना है और 100 ग्राम नमक भी वहाँ डाल देना है। जब आप लोग इन सभी चीज़ों को पन्नी के ऊपर या बस्ता के ऊपर डाल देंगे तो आप लोगों को करना क्या है, इन सभी चीज़ों को अच्छे से बराबर मिक्स करना है। और एक बात मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, आप लोग चाहे तो 5 से 6 KG धान भी इस फीड में मिक्स कर सकते हैं।
जब ये फीड संपूर्ण रूप से तैयार हो जाएगा उसके बाद इस फीड को बस्ता में रखना है और प्रतिदिन बस्ता से निकाल कर ये फीड मुर्गियों को खाने के लिए देना है। अब हम हिसाब करते हैं कि इस फीड को बनाने में टोटल खर्चा कितना हो सकता है। तो प्लीज़ आप लोग ये वीडियो बीच में स्किप मत करना, पूरे लास्ट तक ध्यान से देखना। अगर आप लोग अच्छे क्वालिटी के मक्का खरीदते हैं तो मक्का का प्राइस लगभग पर KG तीस रुपये से लेकर बत्तीस रुपये तक होता है और अगर हम पर KG मक्का का प्राइस बत्तीस रुपये मान के चले तो उसके हिसाब से साठ KG मक्का का प्राइस हो जाता है एक हज़ार नौ सौ बीस रुपये। देखिए साथियों, कॉमर्शियल फीड अगर आप लोग खरीदते हैं, फिनिशर फीड का प्राइस अलग होता है और स्टार्टर फीड का प्राइस अलग होता है। हमारे यहाँ अभी पर KG स्टार्टर फीड का प्राइस चालीस रुपये है तो उसके हिसाब से पचास KG स्टार्टर फीड का प्राइस हो जाता है दो हज़ार रुपये। मच्छी का चूरा अगर आप लोग खरीदते हैं तो उसका प्राइस लगभग पर KG चालीस रुपये होता है तो उसके हिसाब से तीन KG मच्छी का चूरा खरीदने के लिए खर्चा होगा एक सौ बीस रुपये। और अगर आप लोग मरबल का चूरा खरीदते हैं तो उसका प्राइस पर KG पंद्रह रुपये होता है तो उसके हिसाब से सौ ग्राम मरबल का चूरा खरीदने में खर्चा होगा लगभग एक से दो रुपये। अगर आप लोग बाजरा खरीदते हैं तो उसका प्राइस लगभग पर KG अट्ठाईस से उनतीस रुपये तक होता है और अगर हम पर KG बाजरा का प्राइस उनतीस रुपये मान के चले तो उसके हिसाब से पंद्रह KG बाजरा खरीदने में खर्चा होगा चार सौ पैंतीस रुपये। अगर आप लोग राइस पॉलिश यानी कि राइस ब्रान खरीदते हैं तो उसका प्राइस लगभग पंद्रह से सोलह रुपये होता है पर KG. और अगर हम पर KG राइस ब्रान का प्राइस सोलह रुपये मान के चले तो उसके हिसाब से बीस KG राइस ब्रान खरीदने में खर्चा होगा तीन सौ बीस रुपये। और अगर आप लोग चापोर यानी कि चोकर खरीदते हैं तो उसका प्राइस पर KG लगभग साढ़े बत्तीस रुपये होता है तो उसके हिसाब से दस KG चोकर का प्राइस हो जाएगा तीन सौ पच्चीस रुपये। अगर आप लोग एक KG के मिनरल मिक्सचर पाउडर खरीदते हैं तो उसका प्राइस लगभग तीस से चालीस रुपये होता है तो उसके हिसाब से सौ ग्राम मिनरल मिक्सचर पाउडर का प्राइस हो जाएगा एक से दो रुपये। ये फीड बनाने के लिए हमें नमक भी चाहिए और अगर आप लोग एक KG नमक खरीदते हैं तो उसका प्राइस लगभग दस रुपये होता है तो उसके हिसाब से सौ ग्राम नमक का प्राइस कितना होगा एक रुपये। अब टोटल करते हैं कितना होता है। साठ KG मक्का का प्राइस हो जाता है एक हज़ार नौ सौ बीस रुपये। पचास KG कॉमर्शियल फीड का प्राइस हो जाता है दो हज़ार रुपये। तीन KG मच्छी का चूरा का प्राइस हो जाता है एक सौ बीस रुपये। पंद्रह KG बाजरा का प्राइस हो जाता है चार सौ पैंतीस रुपये। बीस KG राइस ब्रान का प्राइस हो जाता है लगभग तीन सौ बीस रुपये। दस KG चोकर का प्राइस हो जाता है तीन सौ पच्चीस रुपये। सौ ग्राम मिनरल मिक्सचर पाउडर का प्राइस हो जाता है लगभग दो रुपये। सौ ग्राम नमक का प्राइस हो जाता है लगभग एक रुपये। सौ ग्राम मरबल का चूरा दो रुपये। तो टोटल हो जाता है पाँच हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये। फीड कितना हुआ है टोटल एक सौ अट्ठावन KG तीन सौ ग्राम। खर्चा कितना हुआ है एक सौ अट्ठावन KG तीन सौ ग्राम फीड बनाने के लिए पाँच हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये। पाँच हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये को अगर हम एक सौ अट्ठावन KG तीन सौ ग्राम से डिवाइड करते हैं तो कितना होता है लगभग बत्तीस रुपये। मतलब अगर आप लोग इस तरीके से फीड बनाते हैं तो पर KG feed का प्राइस कितना होगा लगभग बत्तीस से तैंतीस रुपये।
अगर आप लोग सिर्फ कमर्शियल फीड मुर्गियों को खिलाते हैं तो कमर्शियल फीड का प्राइस पर KG चालीस रुपये से लेकर पैंतालीस रुपये तक होता है। देखिए, अगर आप लोग चालीस से पैंतालीस रुपये का फीड मुर्गियों को खिलाते हैं तो आप लोगों का ज़्यादा मुनाफा नहीं होगा। अगर आप लोग मैंने बताए हुए तरीके से फीड बनाकर मुर्गियों को खिलाते हैं तो पर KG फीड में आठ रुपये से लेकर दस रुपये का बचत होगा और पर KG फीड में अगर आठ से दस रुपये का बचत होता है तो आप लोगों का बहुत ज़्यादा मुनाफा होगा। तो साथियों, यही थे कुछ जानकारी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया और वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ और अपने परिवार के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर करना। तो साथियों, आज के लिए बाय बाय, मिलते हैं फिर एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ।